तो हम लोग देखने वाले हैं साइंस में chemistry के कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट ठीक है? In the symbolic representation X A Z A represent A किस चीज़ को दर्शा रहा है, ठीक है? एटॉमिक नंबर को मास नंबर को number of proton and neutron को, या फिर बोथ ए एंड सी को ए एंड सी को, या फिर both A B and C को, ठीक है? बी और सी को। तो आप अपने हिसाब से आंसर मार्क कर दीजिए, ठीक है? उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो होता क्या है एक्चुअल में? यहाँ पे जो है, ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन है ए क्या बताता है? एटॉमिक मास बताता है और जेड क्या बताता है? एटॉमिक नंबर जो नीचे लिखा जाता है, ठीक है? इसमें कंफ्यूज नहीं होना एकदम, यहीं से पूछ लेता है, ठीक है, कि जेड को क्या बताते हैं? तो एटॉमिक नंबर बताते हैं और ए को एटॉमिक मास बताते हैं, ठीक है? और एटॉमिक मास को मास नंबर भी लिख सकते हैं। और एटॉमिक नंबर जो होता है, वो नंबर ऑफ़ प्रोटॉन के बराबर होता है, यानी कि किसी एलिमेंट में कितने प्रोटॉन हो, वो एटॉमिक नंबर दर्शाता है, ठीक है? और उसमें, उसके ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन हो होते हैं, वो नंबर ऑफ़ प्रोटॉन के बराबर होते हैं। ठीक है, जितने नंबर ऑफ़ प्रोटॉन होंगे, उतने ही नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन होंगे। यानी एटॉमिक नंबर बराबर नंबर ऑफ़ प्रोटॉन बोलिए या नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन बोलिए, ठीक है। लेकिन मेनली हमको ये याद रखना है, ठीक है। उसके बाद एटॉमिक मास क्या होता है, ये वाला जो बात करें, एटॉमिक मास क्या होता है, number of proton plus number of neutron होता है, यानी कि पी प्लस और एन पे तो कोई चार्ज नहीं होता है तो एन ज़ीरो लिख दिया मैंने, ठीक है। तो एटॉमिक मास याद रखना number of proton plus number of neutron, ठीक है। अब यहाँ बात करते हैं, जैसे यहाँ पे बात की है एटॉमिक मास और एटॉमिक नंबर, ठीक है। तो अब ऑक्सीजन का क्या होता है, एटॉमिक नंबर होता है आठ और एटॉमिक मास होता है सोलह। ये पीरियोडिक टेबल में मिलेगा आपको और आप, आपको याद भी रखना पड़ेगा, ठीक है। अब हम लोग जानते हैं कि एटॉमिक नंबर जो होता है वो नंबर ऑफ़ प्रोटॉन होता है, ठीक है। और यहाँ जो होता है ये होता है एटॉमिक मास, और एटॉमिक मास क्या होता है, number of proton plus number of neutron, ठीक है। अब अगर हमको नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन निकालना है तो इसको से इसको इसमें से माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, सोलह माइनस आठ, आठ आ जाएगा, ठीक है। तो आपका एटॉमिक, आपको नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन निकालना है क्लोरीन का इस एटम में, ठीक है। ये क्या होगा, ये मास नंबर हो जाएगा और ये एटॉमिक नंबर हो जाएगा, ठीक है। आपको इसको निकालना है, देखिए निकाल पाते हैं कि नहीं, नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन कितना होगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन बनता है यहाँ पे, कौन सा ऐसा एलिमेंट है, ठीक है, जो कि न्यूट्रॉन न्यू, जिसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है, न्यूट्रॉन लेस एलिमेंट होता है, तो वो हो जाएगा हाइड्रोजन। एटॉमिक नंबर भी वन होता है उसका और एटॉमिक मास भी वन होता है। तो वन में से वन माइनस करेंगे तो नंबर ऑफ़ न्यूट्रॉन कितना बचेगा, जीरो बचेगा। जैसे मैंने यहाँ बताया कि एटॉमिक मास क्या होता है, number of proton plus number of neutron, ठीक है। नंबर ऑफ ये जो होता है ये क्या होता है, number of proton plus number of neutron, दोनों मिलके सिक्सटीन आ रहा था, ठीक है। तो इसमें से इसको माइनस किए तभी तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन निकला। तो अगर इसमें से इसको माइनस करेंगे तो क्या निकलेगा, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जीरो निकल जाएगा। तो ये वाला कंसेप्ट आपको याद रखना है कि एटॉमिक मास जो होता है number of proton plus number of neutron रखना है, ठीक है। तो हाइड्रोजन क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन जो हो जाएगा उसमें कोई भी नंबर ऑफ न्यूट्रॉन नहीं होता है। और ये वाला होमवर्क आप कीजिए अभी से।